हेलो, इस वीडियो में हम एक बहुत ही काम के फंक्शन को करेंगे। अगर हमने एक्सेल के डेटा को कॉलम में लिख दिया है और वही डेटा हमें रोज़ में चाहिए था या रोज़ में लिख दिया है कॉलम में चाहिए था, तो इस काम को हम transpose function के द्वारा बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। पहले हम डेटा को पेस्ट स्पेशल में जो transpose होता है उसके द्वारा करेंगे और फिर उसी काम को हम transpose function के ज़रिए करेंगे। तो ये हमारे पास यहाँ पे डेटा दिया गया है, इसमें हमारे पास यहाँ पे दो कॉलम है ए बी। तो ए कॉलम में यहाँ पे नेम लिखे हुए हैं और बी कॉलम में यहाँ पे रो नंबर लिखे हुए हैं। अब हमारे पास यहाँ पे दो कॉलम है और रोज़ हमारे पास यहाँ पे सिक्स है। ये देखो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। अब ये जो हमारे पास यहाँ पे सिक्स रो है इनको हम कॉलम में बदलेंगे और ये जो कॉलम है इनको हम रोज़ बनाएंगे। तो इसको हम पहले पेस्ट स्पेशल उसके ज़रिए समझेंगे, उसमें जो transpose होता है उसका यूज़ करेंगे और फिर इसी काम को हम transpose function के ज़रिए करेंगे। पहले हम इसको सारे को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे कॉपी पे जाएंगे। ये कॉपी किया, ये डेटा यहाँ पे कॉपी हो गया। इसको कहाँ पे फिर पेस्ट करना है, तो ये देखो डी कॉलम है, ये इस सेल में इसको पेस्ट करना है। तो यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, ये देखो राइट क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे पेस्ट स्पेशल पे जाएंगे, ये नीचे पेस्ट स्पेशल यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद transpose आ जाएगा पेस्ट स्पेशल में। तो पेस्ट स्पेशल में ये जो transpose होता है यहाँ पे इसको चेक करेंगे, ये यहाँ पे चेक हो जाएगा। चेक होने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो कॉलम थे हमारे नेम और रो नंबर, ये देखो यहाँ पे ये रोज़ बन गई है। और ये जो रोज़ थी ये ये देखो रोज़ अमित, इसका रो नंबर 21, तो ये अमित 21 ये यहाँ पे कॉलम बन गए हैं। आगे देखो रोहित 22, ये रोहित 22, ये यहाँ पे कॉलम बन गए हैं। ये देखो सभी कॉलम यहाँ पे बन के आ गए हैं। अगर इसी काम को हम फिर से कॉलम को रोज़ में चेंज करना चाहते हैं तो इसी काम को हम फिर से आसानी से चेंज कर सकते हैं। ये देखो इसको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद इसके ऊपर राइट क्लिक किया। राइट क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे कॉपी पे जाएंगे, कॉपी पे क्लिक किया। कॉपी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कहाँ पे हमने पेस्ट करना है यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे पेस्ट स्पेशल पे जाएंगे। पेस्ट स्पेशल पे जाने के बाद यहाँ पे पेस्ट स्पेशल डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा।
यहाँ पे ओपन होने के बाद यहाँ पे दिए गए transpose, यहाँ पे इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद यहाँ पे इसको ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे जितने भी कॉलम थे ये सारे यहाँ पे रोज़ बन गए हैं। लेकिन इसमें एक कमी है, अगर हम यहाँ पे जैसे ये रो नंबर यहाँ पे अमित का 21 दिया गया है, अगर हम यहाँ पे रो नंबर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे ये रो नंबर चेंज नहीं होगा। ये देखो करके देखते हैं, यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे 21 की जगह हम यहाँ पे लिखेंगे 30, ये 30 किया, हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये 30 नहीं आएगा। ये देखो यहाँ पे 30 नहीं आया। पेस्ट स्पेशल में ये एक कमी है, अगर हम पुराने वाले डेटा में कोई चेंजिंग करते हैं तो यहाँ पे ये जो आगे यहाँ पे डेटा आया हुआ है उसमें चेंजिंग नहीं होती है। तो इस चेंजिंग को करने के लिए हम यहाँ पे transpose function का यूज़ करेंगे। तो हम इसको अंडू करेंगे। अंडू करने के बाद यहाँ पे अब transpose function का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि हमारे पास कॉलम कितने हैं और रोज़ कितनी है। तो ये देखो हमारे पास यहाँ पे दो कॉलम है और यहाँ पे सिक्स रोज़ हैं। ये देखो one two three four five six. तो transpose function के ज़रिए यहाँ पे हम सिक्स कॉलम ये बनाएंगे और टू रोज़ ये बनाएंगे। तो इसको हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे उतने सेल्स को। ये देखो ये सिक्स कॉलम, ये सिक्स कॉलम आ गए और ये टू रोज़ आ गई। यहाँ पे फिर हम transpose function का यूज़ करेंगे। यहाँ पे इक्वल टू लिखा, लिखने के बाद transpose, ये देखो transpose यहाँ पे नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आगे दिया गया है एरे। तो एरे जो है ये जितना हमारे पास यहाँ पे डेटा है इसको सेलेक्ट करेंगे। ये देखो सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी A one colon B six, bracket को बंद करेंगे। ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद हम कीबोर्ड से कंट्रोल शिफ्ट और एंटर प्रेस करेंगे। ये देखो कंट्रोल शिफ्ट और एंटर प्रेस किया, प्रेस करने के बाद ये डेटा हमारे पास आ जाएगा। ये देखो ये डेटा बन के आ गया, रोज थी वो कॉलम बन गए और ये जो कॉलम है ये देखो नेम और रो नंबर कॉलम थे ये यहाँ पे रोज बन गई। इसके बाद ये जो नेम है इसमें अगर हम फिल कलर यही करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे फॉर्मेट पेंटर और यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद रो नंबर ये फिल कलर यही करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे फॉर्मेट पेंटर और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे आ जाएगा फिल कलर। इसके बाद ये देखो यहाँ पे ये सुविधा है कि एरे फंक्शन जब हम यूज़ करते हैं और यहाँ पे जैसे अमित का रो नंबर 21, अगर हम यहाँ पे डेटा में कोई चेंजिंग करेंगे तो यहाँ भी चेंजिंग हो जाएगी। ये देखो करके देखते हैं, अमित का रो नंबर 21 है, यहाँ पे 30 करते हैं। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया और इसका रो नंबर यहाँ पे 30 किया। 30 करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो ऑटोमेटिक ही यहाँ पे चेंजिंग हो जाएगी, यहाँ पे 30 आ गया। अगर इसको भी चेंज करना चाहते हैं, यहाँ पे 40 करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये देखो राकेश का यहाँ पे 25 रो नंबर है और यहाँ भी 25 है। यहाँ पे कोई चेंजिंग करेंगे, ये देखो यहाँ पे 40 किया, ये 40 हमने यहाँ पे लिखा, एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ भी ये चेंजिंग हो जाएगी। तो transpose function में ये सुविधा है, अगर हम पुराने वाले डेटा में कोई चेंजिंग करते हैं तो नए वाले डेटा में ऑटोमेटिक यहाँ पे चेंजिंग हो जाती है। तो इस तरह से हम transpose function के ज़रिए कॉलम को रोज़ में और रोज़ को कॉलम में चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने transpose function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।